हेलो हाय नमस्कार, शालिनी है मेरा नाम and you are watching me on online platform of Target with alok. आज है 26 जनवरी, मतलब कि गणतंत्र दिवस, जिसे हम Republic day भी कहते हैं। तो आपको गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ मेरी ओर से और मेरी पूरी टीम की तरफ से, क्योंकि आज है, आज ही के दिन हमारे देश में हमारा संविधान लागू हुआ था। तो फिर हमारे संविधान का बेस क्या है? Democracy है, democracy है। तो क्यों ना डेमोक्रेटिक चीज़ों के बारे में हम थोड़ी सी बात कर लें। आगे बात करते हैं democracy या लोकतंत्र। मतलब democracy का जो हिंदी लिटरल मीनिंग होता है वो लोकतंत्र है, आप इतना जानते ही होंगे। Democracy या लोकतंत्र एक ऐसी सरकार होती है जिसमें राजनीतिक ताकत जनता के हाथ में मतलब होती है, जाहिर सी बात है। और इस, आ, इसका मतलब आम नागरिक भी चुनाव प्रक्रिया के जरिए राजनीतिक ताकत बन सकता है और उसमें हिस्सा ले सकता है। कुल मिला के जैसा कि आपने सुना होगा कि जनता के लिए जनता द्वारा ही शासन किया जाता है democracy में। Democracy के लिए हम आगे और भी जानेंगे कि कितने कितने types होते हैं, कौन कौन सी कंट्री उनको फॉलो करती है, जितनी जनरल इन्फॉर्मेशन होती है डेमोक्रेटिक चीज़ों की वो सब हम आपको बताएँगे। आगे बात करते हैं। कुल मिला के ये जो लाइन है, फिर अपने आधारभूत मूल्यों और विश्वासों को कायम रखने के लिए प्रतिनिधि चुन सकते हैं। जाहिर सी बात है कि जो democracy है उसमें आप एक प्रतिनिधि के तौर पे खड़ा करते हैं। अगर आ, किस कोई देश है वो democracy को फॉलो कर रहा है तो वो democracy का कोई ना कोई बेस होता है। ऐसा तो है नहीं कि सौ लोग हैं फॉर एन एग्जाम्पल तो वो सौ वो राज्य करेंगे, ऐसा तो हो नहीं सकता। सौ में से कुछ सेलेक्ट करेंगे आप, जब सेलेक्ट करेंगे तो कुछ ना कुछ प्रोसीजर फॉलो करेंगे, ठीक है। तो वो सारी चीजें जब आप फॉलो करेंगे तो उसमें आप क्या करेंगे कि अपने कुछ मौलिक चीजें होंगी उनका ध्यान रख के फॉलो करेंगे। तो ये सारी चीजें इसके अंतर्गत आती हैं, डेमोक्रेटिक चीजों के अंतर्गत आती हैं। जैसे कि जब प्रोसीजर फॉलो करते हैं उसी को हम इलेक्शन सिस्टम कहते हैं। जिन प्रतिनिधि को हम सुन, चुनते हैं, जैसे हाँ हमारे यहाँ पीएम है, कहीं और प्रेसिडेंट होता है, तो ये कहाँ प्रेसिडेंट होता है, कहाँ पे पीएम होता है, ये सारी बातें हम जानेंगे। पूरे विश्व में लगभग निन्यानवे ऐसे देश हैं जो लोकतंत्र वाली राजनीतिक प्रक्रिया को अपनाए हुए हैं। मतलब लोकतंत्र कितना प्रभावी है, आप ये देखिए कि निन्यानवे ऐसे देश हैं जो लोकतंत्र वाली राजनीतिक प्रक्रिया को अपनाए हुए हैं। मतलब जहाँ ज्यादा लोग जो हैं जो कहते हैं वही होता है, अगर आप बहुत ही सरल भाषा में बोल ले तो। अच्छा, democracy का एक है, जैसे एक राय मैं रख रही हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि जैसे आप एक दस लोग हैं, for an example little number में हम समझते हैं, छोटी यूनिट में अगर दस लोग हैं, ज़रूरी तो नहीं होता कि आठ लोग जो कह रहे हो सही कह रहे हो। लेकिन अब इसका दूसरा स्टेप democracy फॉलो करने के पीछे रीजन क्या है, लेकिन शांति व्यवस्था बनी रहनी बहुत ज़रूरी चीज़ है। वहाँ पे सही गलत नहीं हो, सही गलत जहाँ पे आए वहाँ पे लोग शांति को अहमियत देते हैं, और जब बड़ा मास इंक्लूडेड होता है तब भले वो सही नहीं कह रहे हैं लेकिन वो शांत कब रहेंगे, जब उनके मन का होगा, है कि नहीं। तो democracy इसीलिए फॉलो की जाती है क्योंकि democracy जहाँ होती है वहाँ पे शांति व्यवस्था बने रखने की जो है वो चांसेस ज़्यादा होते हैं। विलिंग फुल विलिंग मतलब तरीके से आप इच्छा के अनुसार शांति बनाए रखना। एक होता है जैसे China है, मार काट देगा, अरब देश है, मार काट देगा तो चुप्पे रहेंगे, फिर क्या करेंगे? तो वो अलग चीज़ है, उनकी इमेज भी कोई खास अच्छी नहीं होती है अगर आप इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर देखेंगे तो। तो बात सिर्फ़ अपनी नहीं है, पूरे विश्व में भी तो अपना नाम रखना होता है। तो इसके लिए आप सर्टेन अच्छी प्रणाली का इस्तेमाल करेंगे तो आपकी अच्छी इमेज होगी। आगे, इसमें विभिन्न प्रकार की लोकतांत्रिक प्रक्रियाएँ हैं, फिर भी इनमें सामान्यतः चार मूल्य तत्व है। मतलब अगर आप democracy को फॉलो कर रहे हैं तो ज़ाहिर सी बात है कुछ बेस होंगे, वो बेस क्या है, वो चार तत्व क्या है? सरकार बनाने या अधिकारी चुनने के लिए चुनावी व्यवस्था होगा, इलेक्शन सिस्टम होगा। मैंने आपको पहले भी बताया, ज़ाहिर सी बात है सौ लोग अगर देश में है तो सौ के सौ सौ शासन करेंगे नहीं, उसमें से आप कुछ प्रतिनिधि चुनेंगे। प्रतिनिधि चुनने का जो प्रोसीजर होगा वही इलेक्शन सिस्टम के अंदर आता है। सबके मानवाधिकार होंगे, बिल्कुल बात है। आप अगर अपनी वोट दे रहे हैं तो कुछ एक्सपेक्ट कर रहे होंगे और कुछ अधिकार, मानवाधिकार जो है वो रहेंगे ही आपको, जैसे कुछ चीज़ें ज़रूरी हैं वो राज्य को राज्य को उपलब्ध करानी ही पड़ेंगी, तो वो आपके मानवाधिकारों की सुरक्षा में आता है। बहुत सारी चीज़ें हैं उनमें, जैसे प्रिवेसी है, ये सारी चीज़ें फॉर एन एग्जाम्पल, जैसे अभी प्रिवेसी का मुद्दा हाल ही में व्हाट्सएप को लेकर बहुत ज़्यादा उठा हुआ था, तो वो भी मानवाधिकार का एक हिस्सा है आपका, आप का जो है प्रिवेसी। और बाकी फंडामेंटल राइट अलग होती है, वो आप जानते ही हैं। फंडामेंटल राइट वो होती है जो आपको पैदा होते ही मिल जाती है, ठीक है। पैदा होने वाला तुरंत वाला बच्चा तो बोलेगा नहीं कि हमको प्रिवेसी चाहिए, है कि नहीं। तो फंडामेंटल राइट और मानवाधिकार में थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है, वो अगर आप आगे पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा, या कभी जरूरत हुई तो हम एक्सप्लेन करेंगे। नागरिकों की राजनीति में भागीदारी, डायरेक्ट इनडायरेक्ट तरीके से आम जन जो है वो भाग लेगा ही लेगा। जो देश का सिटीजन है वो वोटिंग व्यवस्था में शामिल होगा, डायरेक्ट इनडायरेक्ट कैसे ना कैसे उसका जो है अहम रोल प्ले होगा। आगे, सभी नागरिकों के लिए एक समान कानून होगा, ऐसा नहीं है कि किसी के लिए कुछ और किसी के लिए कुछ और। अब बहुत लोग इसमें क्या है कि बात करने लगते हैं दोस्तों कि वो जो है ऐसा है तो वो जो पीएम है उसके पीछे दस गाड़ी चलती है, हमारी चलती नहीं। भाई देखिए आप क्या करते हैं, जैसे आपका घर है, ठीक है, तो आपके यहाँ जो मालिक है उसको क्या है, लोग आप आपके घर में जो छोट सबसे छोटा बच्चा बहुत अच्छे तरीके से चल रहा है वो एक अलग गणना में आ जाते हैं, लेकिन आपका जो मालिक का हाव भाव होगा ना वो जो है बाकी लोग उसी को रिप्रेजेंट करके देखे जाते हैं। जैसे उसकी इज्जत होगी, जैसे आप किसी के घर के मालिक चोर डाकू निकला तो बच्चे को बहुत सोसाइटी में स्ट्रगल करना पड़ेगा, बहुत चांसेस है कि लोग उसको चोर डाकू समझ लेंगे, है कि नहीं। तो जो है जो आपके देश को जिसको आप ओहदा दे रहे हैं उसके लिए कुछ ना कुछ सर्टेन सुरक्षा और कुछ चीजें देनी अनिवार्य होती हैं। जो भी हाई पद पे होते हैं, हम अक्सर बात करते हैं कि वो जो है अच्छा बड़ा आदमी है तो ऐसा है, तो बात यह है कि चांसेस सबको प्रोवाइड करे, कराए जाते हैं बराबर तरीके से, राज्य प्रोवाइड करती है आपको उस जगह पे जाने के लिए, ठीक है। अब आपने किसी ने चांसेस को बहुत अच्छा यूटिलाइज किया, वो वहां पहुंचा है कि नहीं, ऐसा तो नहीं कि ट्रांसपेरेंसी नहीं है, हिडन है, हिडन तो है नहीं, जो व्यवस्थाएं वो हिडन नहीं है। अगर आप देखें प्रधानमंत्री की जो व्यवस्थाएं हैं वो भी आपको पता है। अगर कोई अपने ज़िले का डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट बनता है, उसकी अपनी जो सुविधाएँ हैं वो भी पूरी तरह सबको पता है। तो आप उस जगह जाने के लिए एक प्रणाली रखी गई है, आप भी जाइए, मेहनत करिए, पहुंचिए। तो ये ये बात है जो कि बहुत ज़रूरी है। अगर वो कोई इंसान कहीं पहुँचता है तो उसके पीछे उसकी कुछ ना कुछ कामनाएँ होती हैं, कुछ आशाएँ होती हैं, उस, उसी की वजह से वो फाइट करके वहाँ पहुँच पाता है। है कि नहीं? जैसे आप स्टूडेंट है, कल को आप कुछ बन जाएँगे, क्यों कर रहे हैं? क्योंकि आपको भी पता है कि हम डिसीज़न मेकिंग व्यवस्था में सिर्फ़ आम नागरिक के तौर पे नहीं, और भी ज़्यादा अपनी भूमिका बढ़ा पाए, अपने विचारों के हिसाब से देश में कुछ चीज़ें इम्प्लीमेंट कर पाए। तो सभी नागरिकों को एक समान कानून मिलना चाहिए। ज़ाहिर सी बात है, कानून सबके लिए बराबर है। अगर डीएम कुछ गलत करता है, उसको भी सजा मिलेगी, सस्पेंड कर दिया जाएगा, बहुत हो सकता है आगे नौकरी छीन ली जाए, या कोई आम जन गुनाह करता है उसके लिए उसके लिए भी है भाई दिक्कत। अब ये देखिए जो खास प्लेस है, जैसे खास प्लेस का हम एग्जांपल लेते हैं कि ये है जो इनको तो इतनी व्यवस्था है, तो वो गुनाह भी करेंगे उनको भारी सजा मिलेगी आपके कंपैरिजन में। आप देखिए जो पब्लिक वही गुनाह करके जो आम जनता होती है उसको कम सजा मिलती है, लेकिन जो पब्लिक फिगर होते हैं उनकी ज़िंदगी एकदम खराब कर देते हैं। भले उनको देर से सजा हो, लेकिन जब सजा होती है सबसे ज़्यादा खराब उन्हीं की ज़िंदगी होती है। आगे प्रेसिडेंट Democracy में राजनीतिक शक्ति का बंटवारा संसद और कार्यपालिका में होता है। मतलब जहाँ पे प्रेसिडेंटल democracy है, जैसे कि अभी हाल में मैं एग्जांपल लूँगी अमेरिका का, क्यों? क्योंकि हाल ही में इलेक्शन हुआ है, बहुत सारी खबरें आपने देखी होंगी। अब क्या है, वहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं वो जो बाइडन है, पहले डोनाल्ड ट्रंप थे। पगला मतलब क्या होता है, मीम मटेरियल था अमेरिका का। ज़्यादा ज़्यादा जो कॉमेडी चैनल है ना वो बहुत ही ब्लेस्ड था to getting Trump, Donald Trump. वो इंसान प्रेसिडेंट का मीम मटेरियल ज़्यादा था, हर जगह अपने मन मर्ज़ी करता था, जो मन करता था वही करता था। भैया कौन है प्रेसिडेंट? हम है, जो मन होगा हम करेंगे। कहीं से भी निकल जाता था, कहीं भी चला जाता था, कुछ भी करता था। चलिए ठीक है, अमेरिका के लिए दोस्तों अच्छा था, अच्छा अच्छा किया था, जाते जाते बोल के भी गया था, जो आप चाहते थे वही हमने किया है। जीवन में जो इंसान सीधा बोले उससे बच के रहना चाहिए। ट्रंप उन्हीं में से एक था, स्ट्रेट फॉरवर्ड काम था। तो राजनीतिक शक्ति और संसद कार्यपालिका में उन, उनके जो कामों का बंटवारा होता है, उनकी जिम्मेदारियों का बंटवारा होता है, जिसमें राष्ट्रपति कार्यपालिका का प्रमुख तत्व होता है। मतलब जैसे जो बाइडन है अभी वो प्रमुख है अमेरिका में। ये United State of America presidential democracy को फॉलो करता है, उसका मैप है, और ये France भी करता है। ये फॉर एन एग्जाम्पल मैंने दो उदाहरण लिए हैं। संसदीय democracy, इसको हमारा देश फॉलो करता है। बहुत ज़्यादा संभावना है कि आप इसके बारे में जानते होंगे। India जो है वो संसदीय democracy को फॉलो करता है। शक्ति संसद के पास रहती है, जिसका जो प्रमुख होता है वो प्रधानमंत्री होता है। जैसे हमारे माननीय पीएम जो है श्री नरेंद्र मोदी हैं तो वो इस कार्यपालिका के प्रमुख हैं। और England भी संसदीय democracy को फॉलो करती है। लेकिन अगर जैसे England की व्यवस्था में, संविधान में और हमारे संविधान में थोड़ा डिफरेंस है। India का जो संविधान है वो हर जगह से थोड़ा थोड़ा लिया गया, जहाँ की अच्छी चीज़ें हैं वो सब मिला मिला के लिया गया है। तो कहीं ना कहीं पैटर्न अगर आप देखेंगे चीज़ों का तो कुछ कुछ चीज़ें डिफरेंस हैं नहीं है, बट अगर आप बेस देखेंगे तो दोनों संसदीय democracy को ही फॉलो करते हैं। आगे बात करेंगे हम प्रत्यक्ष लोकतंत्र, डायरेक्ट democracy. बिल्कुल अपने नाम से के अनुसार बात हो रही है यहाँ पे, कुछ गड़बड़ बात नहीं है, झोला नहीं है। इसमें नागरिकों को जनता, जिसमें नागरिकों को ज्यादा अधिकार मिलते हैं, मतलब जो जनता है उसको ज्यादा अधिकार मिलते हैं। होता ही ऐसा है क्योंकि डायरेक्ट democracy का ये किस्सा होता है ना कि ये लागू ही वहां पे अच्छी तरीके से हो सकती है जहां की पॉपुलेशन कम हो। अब हमारे यहाँ ये लागू ही नहीं हो सकती, लागू करके क्या कर लेंगे आप, मतलब हो ही नहीं सकता। इतनी बड़ी पॉपुलेशन है कि वहीं आप डिसीजन सुना दें, मतलब अभी क्या है कोर्ट में डिसीजन सुनाई जाता है, उसके बाद भी कोई सेंसिटिव मुद्दा होता है सुरक्षा बढ़ाई जाती है, नहीं तो पता चले कि वहीं पे कुश्ती करने लगेंगे आपस में, खून खराबा हो जाएगा देश में हर तरफ। अभी जैसे ये है कि एक राज्य में इलेक्शन है, दूसरे राज्य में शांति है, अब डायरेक्ट democracy लगा देंगे पूरी जगह पे, सीधा शासन हो ही नहीं सकता वैसे हमारे देश में। हमारा इकलौता ऐसा देश है जहाँ पे पॉपुलेशन इतनी ज्यादा है और सेक्स टैबू है। अगर आप सेक्स के बारे में बात कर दिए, मतलब क्या बात कर रहे हो तुम, ऐसी बात कैसे कर दी हमारे सामने, फालतू गंदी बात कर रहे हो, मतलब सेक्स को गंदी बात के तौर पर देखते हैं। आप सोचिए कि मानव के जो बॉडी फीचर है, जो नेचुरल फीचर है, उसके बारे में लोग गंदी बात करते हैं। ये कंट्रास्ट नेचर आप देख सकते हैं कि ये चीज़ जो है, हालांकि अब बात होने लगी है, लोग का जो माइंड है वो ब्रॉड होने लगा है, लोग चीज़ों को समझने लगे हैं कि जो चीज़ें नेचुरल हैं, जो चीज़ें जैसी हैं वैसी हो सकती हैं, उनको दबाने से कुछ नहीं हो सकता है। दबा के क्या होता है, बहुत चीज़ें आप दबाने से बहुत चीज़ें सड़ भी जाती हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। प्रत्यक्ष लोकतंत्र, डायरेक्ट democracy, इसमें नागरिकों को ज़्यादा अधिकार मिलते हैं, जिसमें सभी नागरिक सारे महत्वपूर्ण नीतिगत फैसलों पर मतदान कर सकते हैं, या फिर अगर कोई कानून उनको जनता के खिलाफ लगता है तो उसको वापस भी ले सकते हैं। अब क्योंकि डायरेक्ट जनता से बात हो रही है, डायरेक्ट ही हो रही है, फॉर एन एग्जाम्पल दस लोग हैं, हाँ भैया बताओ क्या कानून से दिक्कत हो रही है, ये ये कानून से दिक्कत हो रही है, डिसीजन लिया जनता, हाँ हाँ कहाँ कहाँ बहुमत है, ये ये लागू होगा, दिक्कत कहाँ है, वो चीज़ हटा दी जाएगी। तो ये कम पॉपुलेशन में ही हो सकता है, हमारे जिस देश में इसके बारे में सोचना भी गुनाह है। तो फिलहाल इसका एग्जाम्पल जो है सबसे अच्छा वो स्विट्जरलैंड है। स्विट्जरलैंड बहुत ही प्यारा देश है। और अगर आप जो लड़कियां सुन रही हैं, अगर आप ब्यूटी प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करती हैं, या जनरल यूज़ के जो सामान होते हैं वो ब्यूटी प्रोडक्ट नहीं बोले जाएंगे, जैसे फेस वॉश या बाकी चीज़ें हैं, अगर आप स्विट्जरलैंड मैन्युफैक्चरिंग इस्तेमाल करते हैं तो that's the best product.
जो है वो स्विट्जरलैंड के जो प्रोडक्ट आते हैं बहुत अच्छे ब्यूटी प्रोडक्ट बनाता है। पॉपुलेशन कम है, उसको बहुत अच्छा क्वालिटी चीज़ों के बारे में जानकारी है, क्योंकि वो अच्छा उस पर जाँच पड़ताल कर सकते हैं। हमारे यहाँ क्वांटिटी पे ज़्यादा है ध्यान है, यहाँ पे क्वालिटी पे ज़्यादा ध्यान होता है। मतलब ऐसा नहीं है लोकल फॉर वोकल के खिलाफ हूँ, बस मैंने बताया क्योंकि ये अच्छे होते हैं। यहाँ की जो जो भी चीज़ें बनी हुई आती हैं वो बेसिकली ज़्यादातर लोगों को सूट करती हैं, क्योंकि इनकी क्वालिटी अच्छी, मेंटेनेंस अच्छी होती है। फिलहाल ऐसा नहीं है, अगर आपको लोकल में कुछ अच्छा है तो आप भी कमेंट में मुझे बता सकते हैं, नहीं तो भैया विरोध करने लगिए आप, आपके पास बहुत ईजी माध्यम है विरोध करने का। अप्रत्यक्ष लोकतंत्र, इनडायरेक्ट democracy, इसको प्रतिनिधि लोकतंत्र भी कहते हैं। इसमें लोग सरकार में सीधे हिस्सा लेने के बजाय चुने हुए प्रतिनिधियों के माध्यम से हिस्सा लेते हैं। जाहिर सी बात है क्योंकि ये बड़ी पॉपुलेशन में, में, में इसकी भागीदारी है, तो कोई कोई ना कोई प्रतिनिधि अपने आदर्शों के हिसाब से चुनेंगे वो, और उनको ही जिताएँगे, उनको ही वोट देंगे, फिर उन्हीं के माध्यम से शासन होगा। जाहिर सी बात है आपकी मम्मी डांटती, पड़ोस वाली आंटी डांटती, अंतर होता है कि नहीं? वो हमारी मम्मी डांटी तो डांटी, ये कैसी डांटती, बिल्कुल सही बात है। तो बिल्कुल वही चीज लागू होती है यहाँ पे भी। आपने अपना प्रतिनिधि चुना है, अगर वो कुछ शक्ति करता है आपके ऊपर, सख्ती करता है आपके ऊपर, तो आपको उतना बुरा नहीं लगेगा क्योंकि आपका चुना हुआ प्रतिनिधि है। वहीं अगर आपकी पसंद का प्रतिनिधि नहीं है तो कैसा बवाल करने लगते हैं, हड़ताल जा जाके, नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, ऐसी सरकार नहीं चाहिए, वैसा वाला केस करने लगते हैं आप, अगर आपकी पसंद का प्रतिनिधि नहीं है तो। तो सीधा सीधा जो है भागीदारी करने के बजाय आप क्या करते हैं, इनडायरेक्ट वोटिंग के माध्यम से भागीदारी अपनी दिखाते हैं। इनडायरेक्ट का मतलब ये नहीं है कि आपकी महत्ता कम हो जाती है, जो मेन एस्पेक्ट है वो आपका ही है। जाहिर सी बात है जिसको आप बहुमत देंगे वही जीतेगा, बाकी लोग, बाकियों को क्या। <laughs> तो आपका इम्पोर्टेंट अहम रोल है। तो जब भी वोट देना हो जाया करिए, अपने सिटीजनशिप को जो है वो सीरियसली लीजिए। आगे भारत, कनाडा, अमेरिका, England और ज्यादातर देशों में प्रतिनिधि लोकतंत्र व्यवस्था अपनाई गई है, क्योंकि ज्यादातर देश जो है, बहुत कम ऐसे देश हैं हमारे यहाँ जिनकी पॉपुलेशन कम है, तो जाहिर सी बात है ज्यादातर जगह पे इनडायरेक्ट democracy देखी जाती है। आगे बात करेंगे, पूरे विश्व की लगभग अट्ठावन प्रतिशत आबादी जो है किसी न किसी प्रकार से लोकतांत्रिक व्यवस्था के अंतर्गत आती है। जाहिर सी बात है शांति व्यवस्था हर देश को चाहिए और हर देश को चाहिए शांति व्यवस्था, तो democracy इसका बहुत अच्छा मीडियम इसलिए है क्योंकि दस लोग हैं फॉर एन एग्जाम्पल, अगर आठ लोग के मन का काम हो रहा है तो वो शोर शराबा नहीं करेंगे, उसमें दो लोग चिल्लाएँगे भी तो क्या वो आठ लोग खुद ही चुप करा देंगे, चुप रहो, इनको ज्यादा प्रॉब्लम होती है, बाकियों को तो नहीं हो रही है। मैं फिर से कहूंगी, बहुत जगह आप देखे होंगे, जैसे अगर आप स्टूडेंट हैं तो the Hindu newspaper I guess follow करते होंगे, अगर आप फॉलो करिए तो बहुत सारे आर्टिकल ऐसे आते हैं जहां आपको देखने को मिलेगा कि जो समय समय पर लिखते हैं कि democracy कुछ डिसएडवांटेज भी होते हैं ऑब्वियसली क्योंकि हमेशा भीड़ सही कहे ऐसा ज़रूरी नहीं है। अगर आज के सिनेरियो में आप देखें तो जहाँ पे भीड़ जाती है कहीं पे जाके कह दीजिए बॉम्ब है बॉम्ब है। तो बहुत संभावना इसकी है कि बहुत पीछे वाला जनबा नहीं करेगा कि, मतलब है कि नहीं पता करने की कोशिश ही नहीं करेगा। सीधा बोलेगा बॉम्ब है बॉम्ब है फिर आगे बॉम्ब है बॉम्ब है। इसी तरह वो प्रचार प्रसार हो जाएगा कि हाँ बॉम्ब है। फिर फाइनली वो पता चलेगा चौबीस घंटे बाद जब पुलिस आएगी डिटेक्ट करेगी फिर वो अगले दिन अखबार से पता चलेगा कि बम तो था ही नहीं। जाम लग जाएगा व्यवस्था बिगड़ जाएगी तो कहीं ना कहीं ये वाला प्रोसीजर भी देखने को मिलेगा आपको। तो ये है, मैं कहूँगी कि आप स्टूडेंट है अगर नहीं फॉलो करते तो ज़रूर करिए, आपको तरह तरह के विषयों पर जो है जानकारी मिलती रहेगी, जो कि बहुत ज़रूरी। आगे दुनिया भर में ऐसे इक्कीस देश हैं जहाँ पर एक तंत्र, ऑटोक्रेसी, जिसे हम मोनार्की के नाम से भी जानते हैं। मोनार्की का जो टर्म है वो ज़्यादातर इकोनॉमिक्स में इस्तेमाल होता है, लेकिन हाँ ऑटोक्रेसी को भी कहीं ना कहीं आप बोल सकते हैं। तो मोनार्की मतलब एक तरह की मोनार्की होगी, निरंकुशता आएगी, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है एक इंसान, अगर कोई इंसान शासन कर रहा है बहुत लोगों पे, सब सही काम तो कर नहीं सकता, उसको तो डर भी नहीं है कि भैया दूसरी सरकार आ जाएगी, लोग निकाल फेंकेंगे, उसको पता है अच्छा करे बुरा करे हम ही हम हैं, तुम और कुछ नहीं कर सकते। तो ये कहाँ देखा जाता है? अरब देशों में देखा जाता है, उत्तर कोरिया इसमें शामिल है। आप लगा हालिया अगर न्यूज़ फॉलो करते हैं आपको पता है China क्या करता रहता है। अभी देखो कोरोना वायरस लाया और डोनाल्ड ट्रंप बोला कि वुहान वायरस है, उसमें भी उसको आपत्ति, खुद कोरोना लाया, खुद निपट के आगे निकल लिया, बाकी लोग उसमें गोते खा रहे हैं। कोरोना कोरोना, जीडीपी गिर गई, ये गिर गया, वो गिर गया, भारत में इतना लंबा लॉकडाउन लग गया, मतलब सब उसमें तैर रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप की तो सरकार चली गई सिर्फ कोरोना की वजह से, वो तो अमेरिका के लिए ही काम करता था, कोरोना में वो एकदम बिखर के चली गई, पूरा जो देश है वो बिखर गया कोरोना में लगभग, उसकी मेडिकल व्यवस्था सामने आ गई। लोग क्या कहते थे, तंज कसते थे, यहीं जाएँगे बड़ा अमेरिका इलाज कराने। अमेरिका की हालत देखी आपने, जबकि छोटे देश, जब जैसे आप जिम्बाब्वे की बात कर लें, न्यूजीलैंड की बात कर लें, उन्होंने कंपैरेटिवली अच्छे से हैंडल किया। तो ये जो देश हैं ये ऑटोक्रेसी को फॉलो करते हैं, मतलब अच्छा बुरा जो करते हैं यही करते हैं। थो, थोड़ी सी बात पे गोली मार सकते हैं आपको, तो अपना देश बहुत भला है भाई। तो भगवान को शुक्रिया अदा करिए कि आप इन 21 देशों में नहीं आपका जन्म हुआ है। आगे लगभग 46 देश देश ऐसे हैं जहां पर democracy और ऑटोक्रेसी का मिश्रित रूप है, मतलब ये और भयावह है। जैसे पहले वाले में तो सही था कि ऑटोक्रेसी है भैया, हम जान रहे हैं कि इन्हीं को नमन करना है कि बस आप ही मेरे माई बाप हैं। यहाँ पे मिश्रित है, ये, ये जहाँ पे मिश्रित व्यवस्था आएगी कहाँ होगा? मिश्रित व्यवस्था का क्या मतलब है? ये बोलते तो हैं कि हम मतलब हमारी जनता ने हमको इलेक्ट किया है, लेकिन ऐसा माहौल बना देंगे कि इनके सिवा कोई दूसरा रहेगा ही नहीं, मतलब एक के पार्टी रूल करती रहेगी। कहीं ना कहीं वो ऑटोक्रेसी से बहुत ज्यादा सिमिलर होती है, बस नाम है अलग है मिश्रित। तो ऑटोक्रेसी जहाँ पे भी होगी वहां पे वो बिल्कुल वैसा ही शासन होगा, लेकिन इसका जो एग्जाम्पल है आप यूरोप दे, देश इसमें शामिल है।
इन चीज़ों में Democracy और ऑटोक्रेसी जहाँ पे मिश्रित रूप से मनाया गया है। रूस रूस और यूरोप जो है इनके एग्जाम्पल हैं क्रमशः। रूस और यूरोप आगे आते हैं, मतलब रूस, रसिया, यूरोप कंट्रीज अलग अलग जो हैं छियालीस देश ऐसे हैं जो मिश्रित रूप मतलब Democracy और ऑटोक्रेसी दोनों को भी लेके चलती हैं। आगे the economics the Economist Intelligence Unit द्वारा जारी वर्ष 2020 के सूचकांक में भारत को इक्यानवे स्थान पर रखा गया है। इससे पहले भारत इकतालीसवें स्थान पर था। यह आपके करंट अफेयर्स में पूछ, पूछा जा सकता है, इसलिए ये आप याद कर लीजिएगा कि पहले जो है द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा ये बेसिकली लंदन की जो है ये इसका जो ऑफिस है, मतलब बेसिकली ये लंदन सिचुएटेड है। द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस एक एजेंसी है, उसने उसके सर्वे के अनुसार क्या है कि भारत अब इक्यानवे स्थान पे है, पहले भारत इकतालीसवें स्थान पर था डेमोक्रेटिक कंट्री में। नॉर्वे को पहला, आइसलैंड को दूसरा और स्वीडन को तीसरा स्थान इसमें इसने दिया है। नॉर्वे और आइसलैंड और ये स्वीडन का मैप है। ये जो है इनका जो बाकी है इस इंडेक्स में इन लोग का ये स्थान है। आपका क्या है, पहला, दूसरा, तीसरा, मतलब पहले पे नॉर्वे, दूसरे पे आइसलैंड, तीसरे पे स्वीडन है। हम इक्यानवे स्थान पे हैं, भारत इक्यानवे स्थान पर है इस सूचकांक के हिसाब से। ये पूरा सीन है। आज हमने Democracy के बारे में पूरा बताया आपको। अगर आपको किसी टॉपिक के बारे में बहुत डिटेल से जानना है तो वो आप बताइए। अगर ज़्यादा संख्या में लोग कमेंट करते हैं किसी टॉपिक पर जानने के लिए, वो टॉपिक हम आपके लिए लेकर आएंगे। और दूसरी मुझे अहम बात करनी थी, हाँ, मुझे एक कमेंट कई बार मैंने देखा कि फार्मर्स बिल पे बात करिए, तो फार्मर्स बिल क्या है कि अभी बात हो रही है कि वो बेसिकली दो सालों के लिए सस्पेंड कर दिया जा, जाएगा। अगर सस्पेंड होता है तो उस पर कोई बात कर, नहीं करेंगे, क्योंकि एग्जाम पर्सपेक्टिव से ना वो आपके काम के हैं, और फिर जब आपके काम का नहीं है तो हम बात क्यों करेंगे। और दूसरी चीज़ क्या है, अगर वो बिल लागू होता है इन केस, फिर उसके बारे में ज़रूर आपके सामने लाने की कोशिश करेंगे सरल भाषा में कि वो जो है फार्मर्स बिल में क्या है, उसकी बिल की ज़रूरत क्यों पड़ी। तो ये पूरी सीन है, ऐसा नहीं है कि हम आपकी बात को इग्नोर कर रहे हैं, बस यही रीज़न है कि उसके बारे में बात नहीं की गई है। Thank you very much for watching, bye bye, take care.